बच्चों आज हम आप लोगों को हिंदी व्याकरण का पाठ आठ क्रिया नामक पाठ पढ़ाने जा रहे हैं पेज 53-54 प्रस्न एक क्रिया की परिभाशा लिखिये क्रिया के कितने भेद होते हैं उत्तर जिन शब्दों से किसी काम के करने अथवा होने का बोध हो उन्हें क्रिया काते हैं जैसे खाना, सोना, जागना, खेलना, पढ़ना, आदि क्रिया के भेद क्रिया के दो भेद होते हैं प्रस्न दो अकर्मक्रिया तथा सकर्मक्रिया में अंतर इसपश्थ कीजिए उन्हें आप कैसे पहचानेंगे पुत्तर जब करता की क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है और वाक्य में करता क्रिया व कर्म तीनों का समावेश रहता है तो उसे सकर्म क्रिया करते हैं जैसे मन्जू फल खाती है जब करता की क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है और वाक्य में करता क्रिया व कर्म तीनों का समावेश रहता है तो उसे सकर्म क्रिया कहते हैं जैसे मन्जू फल खाती है जब केवल करता वो क्रिया मिलकर वाक्य को पुर्णता देते हैं वाक्य में कर्म नहीं होता उसे अकर्मक्रिया कहते हैं जैसे बच्चा रोता है जब केवल करता वो क्रिया मिलकर वाक्य को पुर्णता देते हैं वाक्य में कर्म नहीं होता उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं जैसे बच्चा रोता है क्रिया की पहचान सकर्मक तथा अकर्मक क्रियाओं को पहचानने के लिए इन क्रियाओं के साथ क्या अथवा किसको लगा कर प्रस्ण करना होगा यद कोई उत्तर मिलता है तो क्रिया सकर्मक है और यद कोई उत्तर नहीं मिलता तो क्रिया अकर्मक है तीसरा सही कथन के आगे सही का तथा गलत कथन के आगे गलत काचिन लगाईए कर्म के बिना पुर्ण नहीं होती कर्म का किया जाना क्रिया का लाता है कर्म का किया जाना अकर्म क्रिया है सकर्म क्रिया कर्म के बिना पुर्ण नहीं होती सही का निसान कर्म का किया जाना क्रिया का लाता है सही का निसान गो काम का किया नो जाना अकर्मक क्रिया है गलत का निसान चवथा सही बिकल पर सही का चिन लगाईए को क्रिया कहलाता है काम का करना करता का काम करना सह जब काम का करना या होना पाया जाए क्रिया कहलाता है जब काम का करना या होना पाया जाए सही का निशान लगाना है ख एक कर्म वाली क्रिया का लाती है और अकर्मक ब द्वी कर्मक सो सकर्मक सो सकर्मक क्रिया पर सही का निशान लगाना है कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद हैं कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद हैं और पांच ब दो सो तीन ब दो ब पर सही का निशान लगाना है घर क्रिया के बिना वाक्य पूरे हो जाते हैं बदले नहीं जाते पूरे नहीं होते क्रिया के बिना वाक्य पूरे नहीं होते सो पर सही का निशान लगाना है अंगा मोर नाचता है वाक्य में क्रिया है और मोर बब नाचता है सह है बब नाचता है पर सही का निसान लगाएंगे पाच्वा कोश्ठकों में दिये गए सब्दों के सही क्रिया रूप से रिक्त स्थान भर ये कह नदिया पहाडों से निकलती है निकल का हो जाएगा निकलती है ख बच्चा जादू गर के इसारे पर नाचता है नाच का नाचता है हो जाएगा गश्याम ने अपना पाठ याद कर लिया, करना का कर लिया हो जाएगा गश्याम आपका क्या नाम होना चाहिए, होना का होना चाहिए हो जाएगा अंगलता मंगेशकर मधुर गाती हैं, गाना का गाती है कर्म को क्रिया से मिलाना है, कर्म क्रिया कफूल को मिलाएंगे तोड़ना से, खपत्र को मिलाएंगे लिखना से, गरोटी को मिलाएंगे पकाना से, गेहूं को मिलाएंगे उगाना से, फूल को तोड़ना से, पत्र को लिखना से, रोटी को पकाना से, फल को काटना से, गेहूं को उगाना से सात्वा नीचे दी गई क्रियाओं को सकर्मक रूप में बदल कर लिखिए मैं खेलता रहा गेंद से बनाना है तो मैं गेंद खेलता रहा व जोर जोर से सुना रहा था भाषन तो भाषन से बनाएंगे व जोर जोर से भाषन सुना रहा था गव खा रही थी संतरा इससे बनेगा व संतरा खा रही थी अठवा नीचिये दिये गए वाक्यों में कर्म को रेखांकित कीजिए कमामी जी फल लाती हैं फल को रेखांकित करेंगे ख मैंने दूध नहीं पिया दूध को रेखांकित करेंगे गर रंजन कार से घूम रहा है कार को रेखांकित करेंगे नवा नीचे दिये गए वाक्यों में कर्ता को रेखांकित कीजिए कह हिरनी भाग रही है हिरनी को रेखांकित करेंगे ख सुर्य दिन में चमकता है सुर्य को रेखांकित करेंगे ग बालक रो रहा है बालक को रेखांकित करेंगे होमर के प्रस्ट प्रस्ट उत्तर याद करना है दुसरा सही विकल्प रिक्तस्थान कर्म वक्रिया का मिलान क्रियाओं को सकर्मक रूप में बदलना कर्म वा करता को रिखांकित करना याद करना है